नमस्कार मैं हूँ पंडित संतोष्णा भादवाज और आज मैं आपको बता रहा हूँ जीवन नेखा के उपर पाए जाने वाले दाग धर्बे अद्वीब के बारे मैं आज आपके सामें सात रक्ष्णा दिखा रहा हूं और यह सातों ही विविद विन विवारियों को बताते हैं पहले आपी चित्र देख लिजिए है कि हमने आपको इसके बाद बोड़ पर समझाओं है कि सबसे पहले लेते हैं कि एक है कि अधियों नेखा पर दीव है और दीव से शुरू होकर रिखा जाती है जाली के ओपर जाने वाली जाली है जाने वाली जाली में जाकर रुपती है यह बताती है है इस प्रियों के अंतर बाए जाने वाली तवीश के बाले में जो उनको कि बच्चा पैदा करने में होती है या पिर मासिक भरम में परिशानी होती 10 दो नमबर पर पाए जाने वाली जो दागं हभ़ minimizing नहाते हो सकते हैं मैं मैं यह बताता है किसी मनुष्य को जहर देकर माग दिया जाए इसकी पुष्टी करनी हो तो मैं शनी परबत पर भी अगर मुझे दबा मिलता है तो मैं कि इस व्यक्ति को जहर देकर मारा जाएगा यह जहर खाकर मरें और जिस एज मैं यह दाख दब्वा होगा यह लक्षण महीं पर लागू हो जाए इससे बचा जा सकता है आप साधन हो जाए और कोई भी आप आदमें आपको इस उम्र में जो खिलाए आप उसको सो समझ के तीन नंबर पर जो दाख धब्वे हैं कि जीवन रेख रट रुपट यह तीन नंबर यहां पर जीवन रेखा रुपट अगर जीवन रेखा तीन नंबर पर जाकर रुप गई इसका मतलब यह सदंड रट अचानक रख्य हो जाएगी पर इसकी परख करेंगे वहां पर अनेक निशान मिलेंगे अब रोध मिलेगा और हम यह सब कुछ इस काले धब्वे को देवकर ही निश्चित करेंगे कि यह मत्यों हिंसा के कारण भी हो सकते हैं कोली मार्दी गई तल्वार से करदी आगया हो तो इसका निश्चय करने के लिए हम दोनों हातों को देखेंगे कि यहां तो देखें आजवारी है कि अभी कभी में मंगल भी देख लेता हूं मंगल भी निशान होता है चीज्च अभी चार्ण नंबर पर दाग दपर दिखाया गया है यह भी कि जहर को बताता है और अचानग नक्ति को बताता है जैर देने से आज नंबर पर देखेंगे कि दीवा नेखा पर दीव है यह दीव है और इसका अंत्र सूर्य पर जालीव हो रहा है इसका मतल्द जात्व को दू लग गयाए कि सणिस्टोफ अच्छे नंबर पर देखिए दीव है और बुद्ध पर जाली है कहरे का मतलब यह है कि पुद्ध सम्मानती जितनी विवार्यां है आज चार तक को तो सभी का सामना करना पर सकता है इसके लिए में जालता हूं पुद्ध रेखा को पुद्ध रेखा को पुद्ध लिवड आई वो तो बिर्कुर सपर्ष कब देती है कि जातक को क्या पजिशानी होगी और अगर जीवन रेखा पर यहां से निकलने वाली रेखा सात रमबर यहां पहुंच रही है तो यह यह क्रोस्ट में काटे का पौख पुड़ा की पाँच रही है शुह एक इसका मद्वल यह होगा कि जा तक को में होगा और तो लिए रोकी परिक्षन तो यह सबाराम से होजाता है अकती होई ओगी द प्तान्यों